Good evening dear friends, मैं Dr.Sachin कुशवाहा आज के वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि ठंड का मौसम चल रहा है और ठंड के मौसम में क्या है, बहुत ज़्यादा ठंड लग जाने के कारण बुखार आना, सर्दी हो जाना, खांसी हो जाना, ये सारी समस्याएं होती हैं। तो इसलिए इसमें हमें सबसे पहले तो ये एहतियात बरतना है, ये सावधानियां बरतनी है कि कपड़े जो है बराबर पहनने हैं, ऊनी कपड़े पहनने हैं, अपने जो है फेस को, अपने कानों को कवर करके रखना है। और ऐसी कोई भी चीज़ जिससे जो है ज़्यादा यानी नहा लेना, बहुत ज़्यादा नहाना, फिर बहुत देर धूप में खड़े रहना, यानी उससे क्या होता है, बहुत ज़्यादा ठंड यानी ठंड के एक्सपोज़र में आना, फिर अचानक बहुत ज़्यादा हीट के एक्सपोज़र में आना, ये सारी चीज़ें होती हैं जो नुकसान कर देती हैं। इसके अलावा कई खान पान की चीज़ें होती हैं जो शीत प्रकृति की होती हैं, वो भी बहुत ज़्यादा नुकसान कर सकती हैं अगर हम उन्हें ऐसे एटमॉस्फेयर में खा लें। जैसे जैसे बिही है, आपने शाम को बहुत ज़्यादा रात को बिही खा ली तो रात को ठंड बढ़ जाती है, जिसके कारण जो है ये प्रॉब्लम्स बढ़ सकती हैं। लेकिन दोस्तों, अब मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा कुछ होमियोपैथिक मेडिसिन्स के बारे में जो बहुत ही यूज़फुल होती हैं ठंड से होने वाली समस्याओं के लिए। दोस्तों, पहली होमियोपैथिक मेडिसिन की अगर बात करूं तो दोस्तों एकोनाइटम नेपेलस बहुत ही अच्छी होमियोपैथिक मेडिसिन है। स्पेशली जो है ठंडी हवा में जो है अगर हम कहीं से आए हैं और ठंडी हवा के एक्सपोज़र में आ गए हैं तो ऐसा लग रहा है, हमें ये फील होने लगा है कि ठंड के एक्सपोज़र के आने के बाद जो है हल्की हल्की सर्दी और ये जो है अचानक जो है बुखार आना, थकान लगना, ऐसी समस्या आपको समझ में आ रही है तो आप तुरंत जो है एकोनाइट का सेवन कर सकते हैं। दो दो बूंद आप ले सकते हैं जो है हर दो घंटे में, और आपको इमीडिएट होम्योपैथी का इफ़ेक्ट देखने को मिलेगा। यानी कि जो प्रॉब्लम बढ़ सकती है, बुखार आना और बहुत लंबी समस्या बन सकती है, लेकिन वो वहीं पे ठीक हो जाएगी। तो ये ऐसी चमत्कारिक होमियोपैथिक मेडिसिन है, लेकिन इसको आप जो है तुरंत लेना पड़ेगा आपको। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो रस टॉक्स होमियोपैथिक मेडिसिन, दोस्तों ये भी बहुत ही यूज़फुल होमियोपैथिक मेडिसिन है। बहुत ज़्यादा जो है ठंड के एक्सपोज़र में आ जाने के कारण, जैसे कि बहुत ज़्यादा जो है अगर कपड़े धोते हैं तो पानी में बहुत देर तक भीगा रहना पड़ता है, तो ये चीज़ें ठंड में नुकसान कर सकती हैं। तो बहुत ज़्यादा गीला हो जाने के कारण बहुत देर तक, और उसके बाद कोई समस्या हो रही हो, चाहे वो बुखार आना हो, सर्दी होना हो, खांसी होना हो, हाथ पैर जोड़ों में दर्द होना हो, तो आप तुरंत ये होमियोपैथिक मेडिसिन इन इन सिम्टम्स के आधार पर अगर आप ले लेते हैं तो आपकी डिसीज़ जो है बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस होने से आप जो है बच जाएंगे और इन समस्याओं से आप बच सकते हैं।
तो दोस्तों, आज हमने डिस्कस किया कि कैसे किन सावधानियों को बरतना है जिससे ठंड से होने वाली समस्याओं से हम बच सकते हैं। इसके अलावा दो होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में डिस्कस किया जो बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल हैं इन कंडीशंस में। आपका दोस्तों किसी भी प्रकार का सवाल हो ज़रूर कमेंट करें, मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को Subscribe करें, क्योंकि मैं इसी प्रकार के जो है यूज़फुल वीडियोस आपके लिए लाता रहता हूँ। धन्यवाद दोस्तों।